हेलो जी, कैसे हैं आप लोग? Good afternoon to all of you. उम्मीद है सब लोग अच्छे होंगे एकदम। आवाज़ आ रही है आप लोगों को मेरी? आवाज़ आ रही है मेरी आपको? एकदम बढ़िया बेटा जी, सब बढ़िया हैं। आप बताएँ, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? आवाज़ पहुंच रही है आप लोगों तक? बायोटॉनिक सीरीज में आप लोगों का स्वागत है। बायो I am fine बेटा जी, आप बताएं अपने हाल, सब बढ़िया हैं आप लोग? हम ठीक हैं। चलिए अब आवाज़ आएगी आपके पास। आवाज आएगी आप लोगों को? वीडियो स्टार्ट होगी अभी। आवाज़ आ रही है आप लोगों तक? चलिए अब आवाज़ आएगी आपके पास। सब लोगों को आवाज़ पहुंच रही है? ओके, तो सब लोग वीडियो को एक बार शेयर कर लें, सब अपने दोस्तों में शेयर कर दें ताकि सब लोगों को इसके बारे में पता चले। और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आज हम लोग इकोलॉजी, जैसा कि आप जानते ही हैं, इकोलॉजी हम लोग कर रहे थे। इकोलॉजी का सेकंड लास्ट चैप्टर आज हम लोग करेंगे और ये सेकंड लास्ट चैप्टर है हमारा BIODIVERSITY एंड इट्स कंजर्वेशन। इसके बारे में हम लोग आज चर्चा करने वाले हैं, ठीक है।
BIODIVERSITY एंड कंजर्वेशन के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे और डिस्कस करेंगे 50 क्वेश्चंस, जैसा कि हर बार हम लोग करते हैं। तो आज भी अभी भी हम लोग उसके 50 क्वेश्चंस के बारे में डिस्कशन करेंगे। ठीक है, तो आप लोग आ जाएं जल्दी से, सेशन को ज्वाइन कर लें। और ये thirty six, thirty seven chapter है, सेकंड लास्ट। पूरी NCERT eleventh twelfth हम लोग कवर कर चुके हैं, जैसा कि आपको हमने बताया है। इलेवेंथ में भी हम लोगों ने 50-50 सवाल के सेशन किए थे। फिर उसके बाद वीडियो अभी आएगी बेटा जी, अभी वीडियो हम सामने नहीं आए आपके, थोड़ी देर में प्रसारित होगी, तनाव ना लें आप। ठीक है, तो तैयार हैं सब लोग सेशन के लिए? बस स्टार्ट करने वाले हैं हम आज का सेशन। ओके, आज का सेशन बस स्टार्ट होने वाला है, हम स्टार्ट करने वाले हैं। सब लोग पढ़ के आए होंगे, उम्मीद है पूरा चैप्टर आप लोगों ने कवर कर ही लिया होगा, सब लोगों ने पढ़ लिया होगा चैप्टर। चैप्टर है हमारा, जैसा कि आप देख सकते हो स्क्रीन के ऊपर, <clears throat> BIODIVERSITY एंड इट्स कंजर्वेशन। इसके बारे में हम लोग आज डिस्कस करेंगे, BIODIVERSITY एंड कंजर्वेशन के बारे में। ठीक है, ओके बेटा जी, हाँ स्पीड सही रहेगी, आप उसका तनाव नहीं लें, स्पीड सही रहेगी, उसका टेंशन मत लीजिए।
ओके, चलिए तो स्टार्ट करते हैं हम लोग आज का सेशन। और स्क्रीन के ऊपर पहला सवाल आपके आ चुका है, ठीक है। स्क्रीन के ऊपर आपके पहला सवाल आ चुका है, जैसा कि आप देख सकते हैं। पहला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर है, जवाब दीजिए। Dodo, passenger pigeon, Steller sea cow became extinct in the last 500 years due to, यानी इनके एक्सटिंक्ट होने की वजह पूछी गई है कि किस वजह से ये एक्सटिंक्ट हुए हैं। जवाब दें जल्दी आप लोग। इनके एक्सटिंक्ट होने की वजह पूछी गई है, किस वजह से ये एक्सटिंक्ट हुए हैं। और जवाब आना स्टार्ट हो गए हैं। हमको जवाब सबसे पहले दिया है कमल पाल ने, प्रवीण ठाकुर ने, फिर उसके बाद दिया है समीर अंसारी ने, इन लोगों ने दिया है। फर्स्ट का जवाब दे रहे हैं ये B, Praveen Thakur ji, Sameer Ansari A, Abhishek Sonkar B, Kafeel Saklani B. तो बी एकदम सही जवाब है, यानी इसकी वजह है ओवर एक्सप्लॉयटेशन, ठीक है, ज़्यादा इस्तेमाल करना, बस इसी की वजह से ये एक्सटिंक्ट हुए हैं। सही जवाब है इसका B. Next question, species diversity as we away from the towards, क्या होना चाहिए इसका जवाब? क्वेश्चन नंबर 2 का स्पीशीज डाइवर्सिटी डिक्रीजेस होना चाहिए या इंक्रीज होना चाहिए as we move away from towards the poles. सवाल नंबर 2 का क्या जवाब होना चाहिए? 2 का सोहेल हुसैन ने जवाब दिया है ए, एसपी ने ए, प्रवीण ठाकुर ने ए, अंकिता ने ए, यानी डिक्रीजेस, और इनका जवाब एकदम सही है। जैसे अर्थ के ऊपर हम लोग पोल से इक्वेटर की तरफ जाते हैं, इक्वेटर से पोल की तरफ जाते हैं, तो स्पीशीज़ की डाइवर्सिटी लगातार घटती है, ठीक है। ये लैटिट्यूडनल वेरिएंट्स, ग्रेडियंट्स आपने पढ़े होंगे, उसी का सवाल है। There are four major cause of accelerated rate of species extinction which are collectively known as evil quartet. Which of the following is not included in the evil quartet? पढ़ा होगा आपने, चार मेजर वजह है इकोसिस्टम जो ख़त्म हो रहा है, मतलब जो स्पीशीज जो है लगातार ख़त्म हो रही हैं, उसकी मेन चार वजह हैं। उनमें से चार में से कौन सी वजह नहीं है? सवाल नंबर 3 का बी दिया है एसपी ने, प्रवीण ने, समीर अंसारी ने, शादाब ने, शाहीन अख्तर ने। बी दिया है पोल्यूशन, एकदम सही जवाब है। Over exploitation, co extinction, alien, alien species invasion, ये सब उसके अंदर आता है। An exotic species that is introduced to a new area spreads rapidly and eliminates native species is called. किसी कोई भी एक्सोटिक यानी बाहरी स्पीशीज अगर किसी जगह में इंट्रोड्यूस कर दिए जाए तो ये बहुत तेज़ी से फैलती है और वहाँ की जो नेटिव स्पीशीज होती हैं उनको ख़त्म कर देती है। इसको क्या बोलते हैं? इमाइग्रेंट, इन्वेजिव स्पीशीज या डिस्ट्रक्टिव स्पीशीज या none of the above. Four का जवाब आ चुका है, बी दे रहे हैं ज़्यादातर लोग और इनका जवाब एकदम सही है, इन्वेजिव ही इसको बोला जाता है। सवाल नंबर पाँच, exotic species which when introduced in an Indian became notorious weed is, कौन सी है ये इंडिया के अंदर जो डाली गई है? कौन सी है ये? लेंटाना कैमरा, एकॉर्निया या पार्थीनियम हिस्टेरोफोरस। सवाल नंबर पाँच का क्या जवाब होना चाहिए? क्वेश्चन नंबर फाइव का अभी जवाब हमारे पास नहीं आया है। फाइव का ए दे रहे हैं Sohail Hussain, Praveen Thakur S P D दे रहे हैं, Bushra ji D, Mohammad Shadab D, Kamal Pal Sumbul Khan D. तो डी एकदम सही जवाब है ऑल ऑफ these, क्योंकि ये जितनी भी स्पीशीज़ हैं ये सब बाहरी हैं, ठीक है, इन्होंने आकर के इंडिया में आफत मचाई हुई है। Identify the group of organisms marked A and B in the given pie diagram representing the proportionate number of species of major taxa in plants. A को बी को पहचानिए क्या है, ए और बी पहचानना है आपको। ये NCERT का डायग्राम है, अगर आपने NCERT पढ़ी होगी तो ये डायग्राम आप आराम से बता सकते हैं इसका जवाब क्या होना चाहिए। जवाब दीजिए सवाल नंबर छः का क्या जवाब होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स का सी जवाब दे रहे हैं ज़्यादातर लोग, यानी ए जो है वो फंजाई होना चाहिए और बी जो है वो एंजियोस्पर्म्स होना चाहिए, और इनका जवाब एकदम सही है। जिन लोगों ने भी सी जवाब दिया है उनका जवाब एकदम सही है, क्योंकि ए जो है वो फंजाई है और सी जो है वो एंजियो, बी जो है वो एंजियोस्पर्म्स है। Which of the following fish led to the extinction of an ecologically unique assemblage of more than 200 species of cichlid fish in the Lake Victoria of East Africa? कौन सी मछली ने चिचलिड फिश जो विक्टोरिया लेक में पाई जाती है उसके लिए दिक्कत पैदा कर दी थी? कौन सी फिश ने? कटला ने, डॉग फिश ने, अफ्री-, अफ्रीकन कैट फिश ने या नाइल पर्च ने? सात का सुम्बुल ने डी दिया है, सोहेल ने ए दिया है, प्रवीण ने सी, कफील ने सी, एसपी ने डी, अंकिता समीर ने सी सी दिया है, यानी नाइल पर्च, और इनका जवाब एकदम सही है। Which of the following fish is being illegally introduced for aquaculture purpose and is posing a threat to the indigenous, indigenous catfish of Indian rivers?
Clarias gariepinus, Nile perch, climbing perch या प्रोटेप्टेरस। सवाल नंबर आठ का क्या जवाब होना चाहिए? NCERT अगर आपने पढ़ी है तो आप जवाब दे सकते हो। एसपी प्रवीण ठाकुर ने सही जवाब दिया है, कमल पाल ने, इरफान अंसारी ने, क्लेरियस गैरी पाइनस एकदम सही जवाब है इनका। Next question, when species become extinct the plant and animal species associated with it an obligatory way also become extinct, this phenomena refer to as. यानी अगर मान लो कोई स्पेशीज एक्सटिंक्ट होती है तो उसके आसपास जो और जो उस पर डिपेंड करते हैं वो भी एक्सटिंक्ट हो जाते हैं, इसको क्या बोलते हैं? सवाल नंबर नौ, जवाब दें जल्दी से। क्वेश्चन नंबर नाइन का डी दे रहे हैं, डी नाइन का डी एकदम सही जवाब है, को एक्सटिंक्शन इसको बोलते हैं, डी एकदम सही जवाब है। दस, BIODIVERSITY loss occurs due to, biodiversity जो लॉस है इसकी वजह क्या है? Habitat loss, co extinction, over exploitation या एलियन स्पीशीज इन्वेजन। सवाल नंबर दस, क्वेश्चन नंबर टेन का जवाब दें जल्दी, क्या होना चाहिए? क्वेश्चन नंबर टेन का डी दे रहे हैं सब लोग, एकदम सही है। ये चार के चारों जो हैं एकदम सही जवाब हैं। The impact of loss of biodiversity include, biodiversity अगर लॉस होती है तो इसका क्या असर होता है? Decline in plant production, lowered resistance of environmental perturbance, increase variability in ecosystem process like plant productivity, water use, pest and disease cycle, या ऑल ऑफ these. सवाल नंबर ग्यारह का जवाब दिया है डी, सही जवाब है। अगर BIODIVERSITY लॉस होती है तो प्लांट की प्रोडक्शन लॉस होगी, रेजिस्टेंस जो एनवायरनमेंट की वो गड़बड़ हो जाएंगी, वेरिएबिलिटी इकोसिस्टम में प्लांट प्रोडक्टिविटी, वाटर यूज, इन सब पर असर पड़ेगा। जल्दी जल्दी जवाब दो। इंडिया कंस्टिट्यूट, इंडिया वर्ल्ड का कितना लैंड एरिया कवर करती है और इसके अलावा ग्लोबल स्पीशीज डाइवर्सिटी में कितना पार्टिसिपेट करती है? सवाल नंबर बारह का NCERT का डेटा है। क्वेश्चन नंबर बारह, बारह का जवाब दिया है डी, एकदम सही जवाब है। भारत के पास 2.4 लैंड एरिया है और स्पीशीज डाइवर्सिटी 8.1 है। What is decreasing order of number of animals species as far as India is concerned? ठीक है, भारत में decreasing order of number of animals species कौन सा है? जवाब दें। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जवाब दीजिए। कमलपाल जी डी दे रहे हैं, थर्टीन का डी।
थर्टीन का डी दे रहे हैं, ए दिया है बुशरा जी ने, डी दिया है दीपक यादव ने। देखिए सबसे ज़्यादा भारत के पास अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा एवीज हैं, चिड़िएँ, उसके बाद रेप्टाइल्स हैं, उसके बाद मैमल्स हैं और सबसे कम एम्फीबियंस हैं। तो सही जवाब है इसका बी, थर्टीन का बी एकदम सही जवाब है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फोर्टीन का जवाब दें जल्दी से, बस दो मिनट में।
हाँ जी, जवाब दीजिए, सब लोगों ने जवाब दिया है। 14 का ए, कोई बी दे रहा है 14 का, तो 14 का अगर सही जवाब देखा जाए तो ए है, एकदम सही जवाब है 14 का A. The diversity of organism sharing the same habitat और कम्युनिटी इज टर्म्ड एज, इसको बोला जाता है अल्फा डाइवर्सिटी। ठीक है, इसको अल्फा डाइवर्सिटी बोलते हैं। ठीक है, अगले सवाल पर बढ़ते हैं। Species diversity move from high to low altitude, यानी हाई से जब हम लो एल्टीट्यूड्स की तरफ जाते हैं तो स्पीशीज की डाइवर्सिटी बढ़ना चाहिए कि घटना चाहिए। सवाल नंबर 15 का क्या जवाब होना चाहिए? क्वेश्चन नंबर 15 का क्या जवाब होना चाहिए? क्वेश्चन नंबर 15, यानी जब हम हाई एल्टीट्यूड यानी पहाड़ों से जब नीचे की तरफ आते हैं इस तरीके से, तो स्पीशीज की डाइवर्सिटी क्या होती है? 15 का ए, अंकिता ने ए दिया है, सब लोग ए दे रहे हैं, एकदम सही जवाब है। जैसे जैसे हम पहाड़ों से नीचे की तरफ आते हैं तो स्पीशीज़ की डाइवर्सिटी बढ़ती है। जैसे आप पहाड़ों पर चले जाइए, जैसे नैनीताल चले जाइए, तो वहाँ का जो शहर हैं वो इतने बड़े नहीं होते हैं जितने बड़े प्लेन के होते हैं। What is the total number of species present on earth as estimated by Robert May? Robert May scientist के हिसाब से अर्थ के ऊपर कितनी स्पीशीज होना चाहिए? सवाल नंबर 16 का क्या जवाब होना चाहिए? जवाब दें। क्वेश्चन नंबर 16 का सही आंसर क्या होना चाहिए? क्वेश्चन नंबर 17, सही आंसर दिया है 17 का, अभी 16 का, सॉरी 16 का सी दे रहे हैं, एकदम सही जवाब है 7 मिलियन। रॉबर्ट मे ने एस्टिमेट किया था कि लगभग लगभग 7 मिलियन स्पीशीज हैं। The term evil quartet is related with 4 major causes of evil quartet, ठीक है, किससे रिलेटेड है? फॉरेस्ट लॉस से, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन, एयर पोल्यूशन या BIODIVERSITY लॉसेस से। सवाल नंबर 17 का क्या जवाब दोगे आप? क्वेश्चन नंबर 17 का जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर 17 का डी दिया है BIODIVERSITY लॉस, एकदम सही जवाब। 18, India is one of the 12 mega diversity centre of the world and is being divided into biogeographical region. Bharat को कितने बायोजियोग्राफिकल रीजन में बांटा गया है? 8, 10, 16 या 18? सवाल नंबर 18 का जवाब अभी नहीं आया हमारे पास। क्वेश्चन नंबर 18 का जवाब दें। क्वेश्चन नंबर 18 का जवाब डी दिया है बुशरा जी ने, तस्लीम ने पता नहीं क्या दिया है, एजाज अली ने ए दिया है, आसिफ ने डी दिया है, डी दे रहे हैं ये, डी एकदम गलत है। भारत को 10 बायोजियोग्राफिकल रीजन में बांटा गया है। ज्योग्राफी का सवाल है ये, NCERT में आपके नहीं दिया है। एंटीलोप सर्विकैप्रा ब्लैक बक इज क्या है? वल्नरेबल है, इंडेंजर्ड है, क्रिटिकली इंडेंजर्ड है या एक्सटिंक्ट हो चुकी है वाइल्ड में? ठीक है, सवाल नंबर 19 का क्या होना चाहिए? वल्नरेबल है, इंडेंजर्ड है कि क्रिटिकली इंडेंजर्ड है कि एक्सटिंक्ट हो चुकी है, खतरे की कगार पर है या एकदम मतलब बहुत कम थोड़ी सी स्पीशीज की बची हैं। 19 का सी बी ए, अंकिता ने ए दिया है, प्रशांत ने ए दिया है और ए इसका सही जवाब है। वल्नरेबल स्पीशीज है ये, एंटीलोप जो है एक वल्नरेबल स्पीशीज है। ठीक है, किसी भी सवाल में अगर आपको डाउट है तो हमसे लास्ट में आप पूछ सकते हो। An endangered bird is passenger, dodo, great Indian bustard या जेबू, कौन सी बर्ड इसमें से इंडेंजर्ड है? सवाल नंबर 20 का जवाब दीजिए, कौन सा होना चाहिए? Passenger pigeon, dodo, great Indian bustard या zebu. क्वेश्चन नंबर 20, अंकिता सिंह ने 20 का बी दिया है, सोहेल ने ए दिया है, अंजलि ने बी दिया है 20 का, ए दिया है, बी ए डी, सब लोग इस तरीके से जवाब दे रहे हैं, लेकिन जवाब ना तो ए है ना बी है, जवाब है इसका सी, यानी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड। 20 का जवाब है सी। संदीप यादव ने सी जवाब दिया है बस, बाकी सब लोग ए बी ए बी जवाब दे रहे हैं। मोहम्मद आसिफ ने सी दिया है, बाकी सब लोग गलत जवाब दे रहे हैं। Organisation responsible for red data book, red data book जो है इसको मेंटेन करने के लिए कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है? I U C N, W W F, C I T E S, I B W L.
बताइए कौन रिस्पॉन्सिबल है इसके लिए? सवाल नंबर 21 का क्या जवाब होना चाहिए? 21 का जवाब दिया है ए, सब लोग ए दे रहे हैं, एकदम सही जवाब है आई you C N. ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ नेचर के लिए इंटरनेशनल यूनियन जो है वही रिस्पॉन्सिबल है। Introduction of Nile perch in a lake of South Africa result in excessive growth of water weeds, elimination of water weeds, elimination of many species of cichlid fish या excessive growth of cichlid fish. सवाल नंबर 22 का क्या जवाब होना चाहिए? क्वेश्चन नंबर 22, जवाब दें जल्दी से। और सवाल नंबर 22 का जवाब अभी हमारे पास नहीं आया है। 22 का सी दे रहे हैं ज़्यादातर लोग, सी यानी एलिमिनेशन ऑफ स्पीशीज, सही है, NCERT में आपकी दिया हुआ है। Genetic variations affect the production of the drug reserpine in medicinal plant Rauwolfia vomitoria growing different Himalayan regions. What kind of diversity does it indicate? किस टाइप की डाइवर्सिटी शो करती है? स्पीशीज, जेनेटिक, इकोलॉजिकल या नन ऑफ these. सवाल नंबर 23 का क्या होना चाहिए? 23 का एसपीजी बी बोल रहे हैं, श्रेया ने बी बोला, अंकिता ने, मोहम्मद शाहदाब ने, सोहेल हबीब ने, एजाज अली ने, विशाल गुप्ता ने, शाहीन अख्तर ने, अंजलि सिंह ने, खालिद ने, कमल पाल ने, सब लोग बी बोल रहे हैं और इनका जवाब एकदम सही है। NCERT के शुरू में ही ये आपको दिया गया है। Western Ghats have a greater number of amphibian species than Eastern Ghats. What kind of diversity does it represent? Bharat के जो वेस्टर्न इलाके हैं, वेस्टर्न जो घाट्स हैं, इस तरीके से आपने देखा होगा, इधर वाले जो घाट्स हैं ये वेस्टर्न घाट्स हैं और इधर वाले जो घाट्स हैं ये ईस्टर्न घाट्स हैं। तो वेस्टर्न घाट में ज़्यादा पाए जाते हैं। सवाल नंबर 24 का ए दिया है एसपी ने, शादाब ने, श्रेया खरे ने, बुशरा जी ने सी दिया है, अंकिता ने ए दिया है। 24 का ए एकदम सही जवाब है। स्पीशीज डाइवर्सिटी इसको बोलते हैं। शुरू में ही NCERT में आपकी ये दिया हुआ है। Red data book deals with organism on the verge of extinction, endemic plants, organism showing photoperiodism या organisms that are extinct. Red data book में कौन से जानवरों को लिखा जाता है? सवाल नंबर 25, क्वेश्चन नंबर 25 का क्या जवाब दोगे बताओ। 25 का शाहदाब बोल रहे हैं बी, एसपी ने दिया है ए, अंकिता ने ए, आसिफ ने ए, शाहीन ने ए, ए, ए एकदम सही जवाब है। Organisms on the verge of extinction, red data book में यही लिखे जाते हैं जो खतरे की कगार पर हैं। The reason behind conserving biodiversity have been grouped into which of the following categories?
कंजर्विंग BIODIVERSITY को किस में रखा गया? Narrowly utilitarian, broadly utilitarian, ethical या ऑल ऑफ दीज। सवाल नंबर 26, जल्दी जल्दी जवाब दो बेटा। सवाल नंबर 26 का क्या जवाब होना चाहिए? 26 का डी दिया है, ज़्यादातर लोग डी दे रहे हैं, एकदम सही जवाब है। नैरोली, ब्रॉडली और एथिकल तीनों के अंदर रखा गया। Broadly utilitarian argument for the conservation of biodiversity does not include bioprospecting, pollination, aesthetic value या क्लाइमेटिक रेगुलेशन। कौन सी चीज़ इसमें नहीं आती है? सवाल नंबर 27 का क्या जवाब होना चाहिए? बायोप्रोस्पेक्टिंग, पॉलिनेशन, एस्थेटिक वैल्यू या क्लाइमेटिक रेगुलेशन। सवाल नंबर 27 का जवाब दिया है बुशरा जी ने बी, सी, बी। आपने पढ़ा नहीं है सही से, इसका सही जवाब है बायो प्रोस्पेक्टिंग, ये इसके अंदर नहीं आता है। 27 का ए, बाकी pollination, aesthetic value, climatic regulation ये सब ब्रॉडली यूटिलिटेरियन है। तो 27 का सही जवाब है A. Is the exploration of molecular, genetic and species level diversity for gaining the product of economic importance. अब आपके दिमाग में सवाल आता होगा, जल्दी जवाब दें। सवाल नंबर 28 का क्या होना चाहिए? क्वेश्चन नंबर 28, 28 का बी अरिस्फा खान ने बोला, एकदम सही जवाब है। मॉलिक्यूलर और जेनेटिक लेवल पर रिसर्च करके अपने फायदे की चीज़ें निकालना, इसी को बोलते हैं बायो प्रोस्पेक्टिंग। ठीक है। In a national park protection is provided to, किसी भी नेशनल पार्क में प्रोटेक्शन किसको दिया जाता है? फ्लोरा फौना को, एंटायर इकोसिस्टम को, फौना को या सिर्फ फ्लोरा को? 29 का क्या जवाब होना चाहिए? क्वेश्चन नंबर 29, 29 का बी दिया है, तो बी एकदम सही जवाब है, एंटायर इकोसिस्टम सही जवाब। Presently total number of biodiversity hotspots in the world, पूरी वर्ल्ड में कितने BIODIVERSITY हॉटस्पॉट्स प्रेजेंट में हैं? सवाल नंबर 30, क्वेश्चन नंबर 30 का क्या जवाब होना चाहिए? क्वेश्चन नंबर 30, 30 का जवाब दिया है बी, सही जवाब है। 34, प्रेजेंटली इंडिया हैज इतने बायोस्फीयर रिजर्व, इतने नेशनल पार्क और इतनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज। सवाल नंबर 31 का क्या जवाब होना चाहिए?
इकतीस का भारत के पास कितने बायोस्फीयर रिजर्व हैं, कितने नेशनल पार्क हैं और कितनी सेंचुरीज हैं? सवाल नंबर इकतीस का सी दिया है जवाब, सही जवाब है। चौदह नेशनल पार्क हैं, 89 नेशनल पार्क्स हैं, चौदह बायोस्फीयर रिजर्व हैं और चार सौ अड़तालीस सेंचुरीज हैं। NCERT के डेटा हैं, इस चैप्टर में डेटा ही है। Which of these organism are protected by the people of Bishnoi community of Rajasthan? किस चीज़ को इन्होंने बचाया था? प्रोसोपिस सिनेरेरिया, ब्लैक बक, रोज पत्रा या बोथ ए एंड बी? सवाल नंबर बत्तीस का क्या होना चाहिए? बत्तीस का डी दे रहे हैं, सही जवाब है। बिश्नोईज ने इसको, प्रोसोपिस को और ब्लैक बक को, दोनों को ही बचाया था। More than पच्चीस of the drugs are derived from plants, why, what kind of benefit does this describe? पच्चीस परसेंट जो दवाएं हैं उससे भी ज़्यादा प्लांट से निकाली जाती हैं। किस टाइप का बेनिफिट है ये? एथिकल, एस्थेटिक, डायरेक्ट इकोनॉमिक या इनडायरेक्ट इकोनॉमिक? सवाल नंबर तैंतीस का क्या होना चाहिए? क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का सी दे रहे हैं, डायरेक्ट इकोनॉमिक वैल्यू, एकदम सही जवाब है, सी सही जवाब। Ex situ conservation is used for the conservation of all plants, all animals, threatened animals and plants या both A and B. Ex situ conservation किस चीज को कंजर्व करने के लिए किया जाता है? थर्टी फोर का जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का क्या होना चाहिए? सी दिया है मोहम्मद शाहदाब ने, सी गलत है बेटा, इसका सही जवाब होगा थर्टी फोर का थ्रेटेंड एनिमल्स, हाँ सही है, सी जवाब होगा थर्टी फोर का सी। जो लोग सी दे रहे हैं उनका एकदम सही है, डी नहीं होगा। थ्रेटेंड एनिमल और प्लांट्स को एक्स सिटू कंजर्वेशन के अंदर बचाया जाता है। National park was the first national park of India. Bharat का सबसे पहला नेशनल पार्क कौन सा है? जिम कॉर्बेट, नंदा देवी, काजीरंगा या जलदापरा? सवाल नंबर पैंतीस, फर्स्ट नेशनल पार्क कौन सा है? क्वेश्चन नंबर पैंतीस का जवाब दिया है ए अरिस्फा ने, जिम कॉर्बेट, एकदम सही जवाब है, काठगोदाम के पास है ये, सही जवाब दिया है। First earth summit for convention on biological diversity was held at, earth summit सबसे पहली कहां पर हुई थी? जॉन्सबर्ग में, रियो डी जेनेरियो में, देहरादून में या न्यूयॉर्क में? सवाल नंबर थर्टी सिक्स का क्या जवाब होना चाहिए? थर्टी सिक्स, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का बी दिया है एसपी ने और ए दिया है शादाब ने। ए गलत है बेटा, बी सही है। रियो डी जेनेरियो में ब्राजील में सबसे पहले नाइनटीन नाइंटी टू में अर्थ समिट हुई थी, तो छत्तीस का सही जवाब है B. Ecological hotspots present in India are, hotspot Bharat में कितने हैं? वन हैं, टू हैं, थ्री हैं या फोर हैं?
सैंतीस का जवाब दें। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, जल्दी जल्दी जवाब दो बेटा। Thirty seven, question number thirty seven का सी दिया है, एकदम सही है। पढ़े होंगे आपने, वेस्टर्न घाट्स होते हैं, इंडो अमेरिकन, ठीक है, ये इंडो जो है वो श्रीलंकन। सैंतीस का सी सही जवाब। In India cold desert occurs in Mount Abu, Gujarat, Rann of Kutch, Ladakh and Spiti. सवाल नंबर अड़तीस का क्या होना चाहिए? Mount Abu, Gujarat, Rann of Kutch या लद्दाख एंड स्पीति? ये तो बता ही सकते हो, कोल्ड डिजर्ट ठंडे रेगिस्तान कहाँ पर है भारत में? थर्टी एट का सी दिया है, रन ऑफ कच्छ। अरे ये तो राजस्थान में बहुत गर्म रेगिस्तान है, ये ठंडा नहीं है। सही है लद्दाख, आजकल लड़ाई भी चल रही है यहाँ, समझी रहो चाइना के साइड में है ये, एकदम रण लद्दाख और स्पीति सही जवाब है। डी जवाब इसका सही होगा, ठीक है। Nanda Devi biosphere reserve is found in, Nanda Devi जो बायोस्फीयर रिजर्व है कहाँ पर? उत्तरांचल, असम, हिमाचल प्रदेश या आंध्र प्रदेश में? सवाल नंबर थर्टी नाइन, नंदा देवी कहाँ पर है? क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन का क्या जवाब होना चाहिए? Nanda Devi biosphere reserve. Thirty nine का एसपी ने दिया है ए, शादाब ने सी, अंकिता सिंह ने ए। ए एकदम सही है, उत्तरांचल में है ये Nanda Devi. Symbol of W W F is tiger, rhododendron, white bear, giant panda. W W F का सिंबल क्या है? सवाल नंबर चालीस का क्या होना चाहिए? क्वेश्चन नंबर फोर्टी का क्या होना चाहिए? फोर्टी का अरिस्फा ने दिया है डी, मोहम्मद शादाब ने डी दिया है, एकदम सही। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का सिंबल अगर आपने देखा हो तो जाइंट पांडा है, ये सिंबल है डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का। Cryo preservation is the preservation of germ plasm at a very low temperature. कितना लो टेम्परेचर? क्रायो प्रिजर्वेशन में कितना लो टेम्परेचर रखा जाता है? सवाल नंबर इकतालीस, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन का अरिस्फा ने दिया है B, minus one ninety six degree centigrade और इनका जवाब एकदम सही है। BIODIVERSITY act of India was passed by the parliament in the year. Bharat में BIODIVERSITY जो एक्ट है ये कब पास हुआ? बानवे में, छियानवे में, दो हज़ार में या दो हज़ार दो में? सवाल नंबर फोर्टी टू, क्वेश्चन नंबर forty two का डी दे रहे हैं दो हज़ार दो और इनका जवाब एकदम सही है, दो हज़ार दो में ही ये पास हुआ है। One of the ex situ conservation method for endangered species, जो इंडेंजर्ड स्पीशीज हैं उनके लिए कौन सा एक्स सिटू कंजर्वेशन है? Wild life sanctuaries, biosphere reserve, cryo preservation या नेशनल पार्क्स। सवाल नंबर फोर्टी थ्री का क्या होना चाहिए?
43 का सी एकदम सही जवाब दे रहे हैं, क्रायो प्रिजर्वेशन एकदम सही जवाब है आपका। Which of the following is not an invasive alien species in the Indian context? Lantana, Parthenium, Eichhornia या साइनोडॉन। सवाल नंबर 44, 44 का जवाब दीजिए। 44 का बी एकदम सही है, धूप घास साइनोडॉन डेक्टोलॉन यही नहीं होती है, बाकी सब हैं। Where among the following will you find pitcher plant? Pitcher plant कहाँ पर मिलेगा? रेन फॉरेस्ट में, सुंदरबंस में, थार डिजर्ट में या वेस्टर्न घाट्स में? सवाल नंबर 45 का क्या जवाब होना चाहिए? क्वेश्चन नंबर 45 का ए दिया है, rain forest of north east India, एकदम सही जवाब है। रेन फॉरेस्ट में मिलता है ये पिचर प्लांट, नाइट्रोजन जहां कम होती है वहां। Which of the following is not a feature of BIODIVERSITY hotspots? इनमें से कौन सा फीचर BIODIVERSITY हॉटस्पॉट्स का नहीं है? Large number of species, abundance of endemic species, mostly located in the polar region या mostly located in the tropics. सवाल नंबर 46, BIODIVERSITY हॉटस्पॉट में लार्ज नंबर ऑफ स्पीशीज होती ही हैं, इंडेमिक स्पीशीज बहुत पाई जाती हैं, ट्रॉपिक रीजन में पाए जाते हैं, पोलर रीजन में नहीं पाए जाते हैं। सी वाला गलत है। What is common to the following plants? Nepenthes, Rauwolfia and Aconitum. इनमें क्या चीज़ कॉमन है? नेपेंथीस में, रॉवोल्फिया में और Aconitum. All are ornamental, phylogenetic link species, prone to over exploitation, exclusively present in the eastern Himalayas. 47 का एसपी ने जवाब दिया है सी, शादाब डी दे रहे हैं, शाहीन ने सी, सी एकदम सही है। इन सब पे दिक्कत है ओवर एक्सप्लॉयटेशन की, जरूरत से ज़्यादा इनका इस्तेमाल किया गया है, इसीलिए दिक्कत है इनके साथ C. The one horned rhinoceros is specific to which of the following sanctuary? Bhitar, Bandipur, Kaziranga या कॉर्बेट पार्क। जो एक सींग वाला राइनोसोरस है ये कौन सी सेंचुरी में ज़्यादा पाया जाता है? सवाल नंबर 48 कौन से पार्क में है? 48 का सी दे रहे हैं काजीरंगा, एकदम सही जवाब है। काजीरंगा इसी के लिए मशहूर है, राइनोसोरस यहाँ बहुत पाए जाते हैं। Which of the following is an endangered plant species of India? Bharat की कौन सी स्पीशीज है इसमें endangered? Rauvolfia serpentina, Santalum album, Cycas vadonel या ऑल ऑफ द अबव।
49, क्वेश्चन नंबर 49 का डी एकदम सही जवाब है, क्योंकि ये सब खतरे में है। रावोल्फिया भी, सेंटेलम एल्बम भी और साइकस भी, सब चीज खतरे में है ये। और लास्ट क्वेश्चन है, the extinction of passenger pigeon was due to increased number of predatory birds, over exploitation by humans, non availability of the food या बर्ड फ्लू वायरस इन्फेक्शन। सवाल नंबर 50 का क्या होना चाहिए? 50 का जवाब दिया है एसपी ने, अरिस्फा ने बी, खालिद ने, शादाब ने बी, श्रेया खरे ने, शाहीन अख्तर ने बी, मोहम्मद आसिफ सोहेल हबीब ने बी, प्रशांत कफील ने बी, अंकिता शुमैला अंजलि कनक सिद्धार्थ ने बी, संदीप यादव सीवेश शुक्ला किरण सिंह ने बी, आफ्ताब अली 3000 सब्सक्राइबर ने बी, इरफान अंसारी रवि शर्मा वसी कलीम ने बी, चंदन सिंह ने बी, और बी एकदम सही जवाब है। ठीक है, बी एकदम सही इसका जवाब है। तो सही जवाब दिया है आपने बी। अब आपको अगर किसी क्वेश्चन में दिक्कत है, मजे के लिए बेटा नहीं है मोहम्मद सादाब भैया, अगर आपको नॉलेज लेना है तो आप यहाँ पर आ सकते हैं, मज़ा यहाँ पर नहीं मिल रहा है। मज़ा लेना तो आप कहीं और जा सकते हैं, यहाँ पर पढ़ने अगर पढ़ना है तो आप यहाँ पर वेलकम है। ये पढ़ाई के लिए चैनल बनाया गया। किसी को अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है तो हमसे पूछ सकते हैं। Question number 19, antelope cervicapra black buck is, बेटा ये वल्नरेबल स्पीशीज है ब्लैक बक, याद कर लेना, ये NCERT में आपकी नहीं दिया है, आउट ऑफ NCERT है। ठीक है, श्रेया, श्रेया खरे बेटा 20, an endangered bird great Indian bustard, ये सब याद करने वाली चीजें हैं, NCERT में नहीं है। इकोलॉजी के पीडीएफ आज डल जाएंगे, आप वहां से जो है डाउनलोड कर सकते हैं। कोई और क्वेश्चन 19 बेटा हमने बता दिए रटने वाले, 19 20 दोनों रटने वाले क्वेश्चन है। कोई और क्वेश्चन किसी को पूछना है बताएं।
श्रेया खरे, वल्नरेबल का क्या मतलब होता है? वल्नरेबल का मतलब बेटा यही होता कि जो स्पीशीज इंडेंजर्ड, मतलब बिल्कुल खतरे की कगार पर हैं, ठीक है, तो उनसे थोड़ा सा स्टेप पीछे, बस उन्हीं को बोला जाता है वल्नरेबल, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है सर। हाँ, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम आप, अ, जो है ज्वाइन कर सकते हैं, हमारा टेलीग्राम चैनल लिंक आपको हम दे देते हैं। टेलीग्राम जो चैनल है उसको आप ज्वाइन कर लीजिए, टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। नेशनल पार्क्स 90 दिए हैं NCERT में, बट करेक्ट ऑप्शन में 89 पार्क्स लिखे थे। 90 दिए हैं बेटा, लेकिन 89 अगर ऑप्शन में कहीं दिया है तो जो है आप मान सकते हो उसको, ठीक है, क्योंकि कोई और ऑप्शन उसके हिसाब से मैच नहीं हो रहा था, इसीलिए मान सकते हैं। 27 में Mohammad Asif, broadly utilitarian argument for the conservation of biodiversity does not include. NCERT बेटा पढ़ो, NCERT में तीन, दो तीन चीजें दी हैं, एक ब्रॉडली यूटिलिटेरियन और एक नैरोली और एक एथिकल, ठीक है। चलिए ओके बेटा जी, कल हम लास्ट चैप्टर इकोलॉजी का लेकर के आपके सामने पेश होंगे और लास्ट चैप्टर है हमारा एनवायरमेंटल इश्यूज, तो कल हम लोग उसके बारे में चर्चा करेंगे, ठीक है। चलिए फिर ओके बेटा जी, टाटा एंड बाय बाय।